दोस्तो छलावा जिसका कोई अकार नहीं होता जिसका कोई रंग नहीं होता जिसका कोई रूप भी नहीं होता कहते हैं छलावा कुछ इस तरह के प्रेत होते हैं जो की आपको छल में फसाकर शिकार करते हैं छलावा ज्यादा समय तक आपके साथ छल नहीं कर सकते एक और भात कि छलावा कभी भी आपसे ज्यादा समय तक आँख से आँख नहीं मिला सकता ये सूरज की किर्णों से डरता है छलावे को अंत में इतना कह सकते हैं कि जिस वैक्ति का उसके दिमाग पर संतुलन अच्छा नहीं होता और अगर वो अकेले सुनसान सड़क पर सूरज धलने के बाद रुख जाए तो खुश-किश्मती से ही वो जिन्दा बच पाएगा आईए जानते हैं आज की कहानी जो कि इसी पर अधारित है ये कहानी है अर्मान की अर्मान जो कि मुंबई के साई दर्शन में रहते है आज की ये कहानी बेहत दिल देला देने वाली है तो आईए जानते हैं अर्मान की कहानी दोस्तो मेरे नाम अर्मान है मैं मुंबई का रहने वाला हूँ ये किस्सा मेरे साथ नहीं बलकि हमारे साथ घटा था इस घटना को मेरे साथ घटे लगबग 6 साल हो चुके हैं तब मेरी उम्र कुछ 15 साल की थी सब कुछ ठीक ठाक सल रहा था इसी तरह एक बार की बात है एक राजेंदर अंकल थे जिनका रूम मेरे रूम से चार रूम आगे था वो उन दिनों गाउं गए थे और फिर किसी को शायर गाउं से ख़वर लगी कि राजेंदर अंकल ने सुसाइट कर लिया है वैसे इस बात ने हम सभी को अंदर से हिला कर रग दिया क्योंकि एक तो राजेंदर अंकल बड़े खुसमिजाज इनसान थे उन्होंने सुसाइट कर लिया ये हम सभी मानने में बड़ा कतरा रहे थे खैर कुछ एक महीना बीता लेकिन इसके बाद जो हमने देखा उसके बाद तो हमारे तो होश हुड़ गए सच में आस्ता यकीन नहीं आता कि ऐसा कैसे हो सकता है राजेंदर अंकल उसी रूप में उसी शरीर के साथ उसी तरीके से चौल में आये हम सब लोग उन्हें देखकर बड़े अश्यरे में पढ़ गे हमारा चौल खेतों के कौने में वसा था बावजूद इसके वहां काफी लोग रहते थे राजेंदर अंकल इस बार अपने गाउं से एक महीने बाद लोटे थे लेकिन उनमें कुछ बदलाव दिख रहा था जैसे अब वो अपने रूम से दिन में बाहर नहीं निकलते थे वो किसी से बात तक नहीं करते थे यहां तक कि कभी भी उनके घर में लाइट जली हुई नहीं दिखती थी और तो और कुछ दिनों के बाद उनके घर से अजीब सी बद्बू आने लगी थी उनका घर भी बहुत गंदा रहता था लेकिन क्या करे सब तो अपने काम से काम रखते थे जिस वज़ा से चौल में किसी ने भी उन पर नजर रखने की दिल्चस्पी नहीं दिखाई सब ने बस यही सोचा कि जो खबर थी वो शायद जोटी होगी लेकिन इस बार कुस तो अजीब जरूर था क्योंकि हमारे चौल में दो कुटे थे दोनों ही पालतू कुटे थे वो दोनों कुटे जब कभी भी राजेंदर अंकल को रात में सिर जुकाये हुए टहलते हुए देखते तो ना जाने क्यों पर वो जोरों से अजीब सी हवास करते थे उन्हें देखकर ऐसा लगता था जैसे की वो अभी उनको नोज डालेंगे लेकिन दूसरी तरफ राजेंदर अंकल भे उसी तरफ गुसे से देखने लग जाते थे कुल मिला के बहुत कुछ अजीब सा दिख रहा था राजेंदर अंकल में इसी तरह की एक बात है मेरे मौसा जिनका नाम कलीम था वो देर राग घर लोट रहे थे उन्होंने बताया कि करीब रात के तीन बज रहे होंगे उन्होंने देखा कि वही राजेंदर अंकल अब किसी और रूप में वही पास ही में डस्ट बीन के अंदर सर गुसाय कुछ चबा रहे थे कलीम अंकल ये देखकर बहुत जादा डर गए इसलिए वो वही कुछ पेडों के पीछे छुप गए उन्होंने देखा कि काफी समय तक राजेंदर अंकल उस दस्ट बीन के अंदर मू लगाए थे पर समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो कर क्या रहे हैं दस्ट बीन काफी बड़ा था एक तरह का नीला ड्रम पर थोड़ी देर बाद जब राजेंदर अंकल ने अपनी मुंडी निकाली तब उन अंकल का पोरा मूँ खून से सरा था देखते ही देखते इसके बाद वो दिवार कूद कर दूसरी तरफ चले गए और फिर वापस उस दिवार से कूदे और सीधा अपने रूम में चले गए कली मंकल ने ये सब अपनी खुली आँखों से देखा था अगली सुभा कली मंकल ने ये सारी बाते अपने अब्बू को बताई और धीरे धीरे ये बात पूरे चौल में फैल गई अब लोगों को राजेंदर अंकल पर शक हो रहा था दोनों कुत्ते एक ही रात में खूब चिला रहे थे लेकिन अगली सुभा उन दोनों कुत्तों का कोई पता नहीं था सब कुछ बहुत ही अजीब हो रहा था अब लोगों में अंकल को लेकर तरह तरह की बाते हो रही थी एक दूसरे अंकल भी थे जिनकी राजेंदर अंकल से बिलकुल नहीं बनती थी एक बार उन दोनों के बीच काफी जादा जगड़ा हो गया जगड़ा जैसे तैसे शान्त हुआ दोनों अपने अपने खर चले गए इसके बाद आगे क्या हुआ किसी को पता नहीं अगली सुभा जिन जिन लोगों ने देखा उन्हें अपनी आखों पर यकीन नहीं हुआ उन्होंने देखा कि राजीव अंकल जिन से जगड़ा हुआ था वो एक पेड़ से लटके हुए हैं उन्हें शायद किसी ने फंदे से लटका दिया था वो एक जामुन का पेड़ था वहां लोग अकसर गर्मियों में बैठने जाते थे इस घटना के बाद से सब लोग राजेंदर अंकल से अब थोड़ा चौकनना रहने लगे लेकिन मामला थोड़ा और घंबीर हो गया आखिरकार कब तक उनके अंदर का सच हम सब से छुपता एक दिन गलती से राजेंदर अंकल के रूम की बाहर वाली खिड़की खुली रह गई जबकि अक्सर ऐसा होता नहीं था तो ठीक एक अंकल आंटी उसी तरफ से शायद अतने घर को जा रहे थे लेकिन उन्हें उनके रूम से गुजरते समय बड़ी ही अजीब सी महक आई उन्होंने मूपर रुमाल लगा कर जब अंदर झाका तो उन दोनों के पसी ने छूट गए उन्होंने देखा कि राजेंदर अंकल के घर में बिल्ली साप खरगोश और दो आदमियों की लाश है जिसे राजेंदर अंकल बड़ी ही बेरहमी से चबाए जा रहे है ये देखकर उन दोनोंने चिनला कर सब को बुलाया हमारे माता पिता ने हमें कमरे में बंद कर दिया और खुद उस तरफ निकल गए हम कुछ देख तो नहीं पाए पर उन्होंने बताया कि वो कोई बड़ा अजीब जीव था सबने मिलकर जैसे ही दरवाजा तोड़ा तो वो बड़ी ही फूर्ती से बाहर भाग निकला अंदर पूरा कमरा बद्बू कर रहा था ये सब देख सारे ही चौल वालों के होश उड़ गए इसके बाद से उनका पूरा रूम लोग कर दिया गया तब से हमेशा के लिए वो कमरा बंद कर दिया गया है पर एक बात है राजेंदर अंकल हमें फिर कभी नहीं दिखे अब वो सच में कोई जानवर था या राजेंदर अंकल ये बताना बहुत मुश्किल है पर राजेंदर अंकल उसके बात से हमें कभी नहीं दिखे हलाकि कुछ दिनों बाद राजेंदर अंकल के माता पिता से बात चीत हुई और जब उन्हें इस घटना के बारे में पता चला तो उनके भी होश ओड़ गए उनका कहना था कि उनकी मौत तो एक महिने पहले ही हो गई थी और वो भी उनकी मौत का कारण काला जादू था साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि किसी ने राजेंदर अंकल को अपने वश में कर लिया था जो कि उनसे उटपटांग हरकते करवाता और जब तक ये सब हमें पता चलता कि राजेंदर ने आत्महत्या ही कर ली थी कई लोग तो इसे चलावे का नाम देते हैं तो कुछ किसी प्रेत का अब इसके पीछी की सच्चाई क्या है ये तो भगवान ही जाने पर वो जो कुछ भी घटा था उसने हम सब को हिला कर रख दिया था आएए दोस्तो चलते हैं इसी के साथ एक दिल देहरा देने वाली तूसरी कहानी की तरफ आएए सुनते हैं दोस्तो विहार के रहने वाले सौरव हमें बताते हैं कि जो घटना उनके साथ घटी वो बहुत ही अजीव थी उन्होंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि ऐसा भी कुछ होता है उन्हें कभी इन भूत प्रेतों पर कताई यकीन नहीं होता था लेकिन ऐसा नहीं है कि कभी उन्होंने इस बारे में नहीं सुना हो बल्कि रोज नई नई बाते पर वो सब उन्हें फिजू लगती थी लेकिन अचानक जो उनके जीवन में ऐसी घटना घटी जिसने उन्हें अंदर से जगजोर कर रख दिया और तो और उनका ये भी कहना है कि आज भी आयने में वो अपनी तस्वीर देखते हैं तो काफी देर तक तो खुद को देखती ही रह जाते हैं उन्हें यकीन नहीं होता कि वो अभी तक जिन्दा है दोस्तो मेरे नाम सौरव है हमने समसान घाट के बारे में तो सुना ही है हर दिन कितनी लाशे वहाँ जलकर खाक हो जाती है जिसकी गिंती भी नहीं की जा सकती कहा जाता है कि यहाँ जलने के बाद व्यक्ति को मुक्ति मिल जाती है पर ऐसा नहीं है प्रेत और भटकती रूहों का अड़ा है ये शंशान। लेकिन जब दुष्ट आत्मा से आपका सामना होता है तो आपका जीवित बच पाना बहुत मुश्किल हो जाता है और मेरा सामना एक ऐसी ही दुष्ट आत्मा से हो गया था जिसके बारे में मैं आज आप सभी को बताने जा रहा हूं दोस्तो हमारे पडोस में एक व्यक्ति कुछ दिनों से बिमार चल रहा था उसे दिमागी बुखार था उसने जगा जगा अपना इलाज करवाया लेकिन वो ठीक नहीं हो पा रहा था और अचानक एक दिन सुभा के चार बजे उसकी मौत हो गई मैं और मेरा भाई दोनों उसके दर्वाजे पर जाकर देखे मैंने उसके चहरे को ध्यान से देखा आखों से कुछ सफेज सा तरल पदार बह रहा था दोनों आखे पूरी खुली और उसका चहरा एकदम डरावना सा लग रहा था सवेरे से सब व्यवस्था करते हुए लाज को घाट तक ले जाने में रात हो चुकी थी फरवरी का महीना था कडाके की ठंड पड रही थी हम लोग तकरीबन बारा या तेरा आदमी थे इनके पार्थिव शरीर को जीब की छत पर रसी से कसकर बांधी हुई थी हम दोनों भा का एसास करवा रही थी ठंड से हम सभी का हाल बहुत बुरा था लेकिन कुछ ही घंटों में हम सब घाट पर पहुँच गए घाट के बगल में जीब जाकर रुकी मैं और मेरे साथ कुछ लोगों ने मिलकर लाश को जीब से नीचे उतारा मेरे त्व्यक्ति को जीब से नीच नहीं किया इतनी ठंडी रात में शम्शान घाट का वो महौल काफी डरा देने वाला था चारों तरफ धूधू करती हुई लाशे जल रही थी सच में वो द्रिश्य मन को काफी विचलित कर देने वाला था उन्हें जलाने के लिए हम लोगों ने लकड़ी ले ली थी और कुछ लाश के पास था लाश का चेहरा कपड़े से ढका हुआ था लेकिन पता नहीं अचानक कहीं से जोर से हवा चली और जैसे ही मैंने लाश की तरफ देखा तो मेरे होश उड़ गए कपड़ा लाश के चेहरे पर से हट चुका था मुझे अच्छी तरह से याद है उसका चेहरा तो पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं था आखों की पुतलिया एकदम फैली हुई थी देखने पर ऐसा लग रहा था कि वो मुझे ही गोर रहे हो मैं डर गया और मैंने अपने भाई को आवाज देकर अपने पास बुलाया लेकिन मेरे भाई ने तुरंत वहाँ पर आकर उनका मुझ फिर से कपड़े से ढख दिया तब ही वहाँ कुछ और लोग आये और जल्दी से लाश को चिता के उपर रख दिया कुछ ही समय बाद पता नहीं मुझे क्या हो रहा था मुझे बहुत अजीब सा डर लग रहा था मैं अर्थी से अब लगभग 20 से 30 कदम पीछे की और हट गया था धीरे धीरे अर्थी ने जलना शुरू कर दिया था मैंने ध्यान से देखा कि उनके पूरे शरीर में आग लग रही थी आग से जलकर चहरे से पिगल रही चमडी को देखकर मेरा मन बहुत ही जादा विचलित हो गया मैं डर के मारे थोड़ी और दूरी पर जाकर खड़ा हो गया बिलकुल अकेला वहाँ पर एक जगा भले ही मैं अकेला खड़ा था पर मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरे पीछे कई सारे लोग खड़े है मैंने जब पीछे मुड़ कर देखा तो वहाँ मेरे सिवाए और कोई भी नहीं था मुझे ऐसा ऐसास हो रहा था कि जैसे मेरे पीछे कोई औरत थड़ी है जो धीमी धीमी आवाज में फुसुसा कर किसी से बाते कर रही है इन सभी चीजों के चलते मेरा मन बिलकुल भी नहीं लग रहा था मैंने अपने भाई से चलने को कहा पर उसने कहा कि ऐसे बीच में अकेले जाना सुरक्षित नहीं है थोड़ी देर में सब चलेंगे फिर हम भी चलेंगे मैंने कहा आपको रुकना है तो आप रुक सकते हो लेकिन मुझसे अब बिलकुल नहीं रुका जाएगा मेरा भाई बोला कि थोड़े समय और रुक जाओ ऐसे लाश को आधे जलते हुए छोड़कर नहीं जा सकते इतना कहकर मेरा भाई वहीं उन लोगों के साथ खड़ा हो गया और कुछ इशारों में बाते कर रहा था लेकिन तभी मुझे अचानक नजाने क्या हुआ और वही गिर पड़े फिर कुछ लोग और मैंने तुम्हें जीप में बठाया और यहां ले आए जहां पर मैं बैठा था उसी कमरे में मेरे दादा जी के बगल में खड़े एक मेरे करीबी ब्रामन ने मुझे बताया कि तुम्हें याद होना चाहिए कि तुम्हारी उंगली कटी थी और उसमें से खून भी बह रहा था कभी भी शम्शान पर अपने खून की एक भून भी मत गिरने तो क्योंकि खून की खुश्वू से वही सारी आत्माय जाकरित हो जाती है ऐसा लगता है कि जरूर तुम्हारा खून वहां एक दो भून तो गिरा ही होगा तभी तुम्हें अजीब सा महसूस हो रहा था तुम्हारे घर पर हर साल तुम्हें की हवन कुझ होता है शायद इसी वजह से अवजेतन अवस्था में तुम जिन्दा बच पाए पर अगर वहां कोई ना हो था तो शायद तुम भी आज ना होते क्योंकि कुछ आत्माएं बहुत ही बुरी होती है वो अगर एक बार पीछे पड़ जाए तो अपने मोक्ष मिलने तक तुम्हें बार बार सताएंगी दोस्तो उन्होंने ये भी बताया कि जब तुम भी होश थे तब बार बार तुम्हारे भीतर वो दुष्ट आत्माएं घुसने की कोशिश कर रही थी पर जल्दी ही तुम्हें वहां से ले आया गया दोस्तो इन सब के बाद पंडित जी ने मेरा सुध्धी करण किया जिसकी वज़ा से मैं मौत के मुह में जाने से बाल बाल बचा दोस्तो ये थी हमारी आज की दो ऐसी कहानिया जो की अपने आप में ही एक रहस्य मही गटना थी अगर आपको ये दोनों कहानिय अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेर और कॉमेंट तो जरूर कीजेगा क्योंकि आप तो जानती ही है मैं आपका कॉमेंट में हमेशा इंतजार करता हूँ बाकी मैं मिलूंगा आपको कुछ लंबी कहानियों के साथ तब तक के लिए अपने और अपने परिवार का खयाल रखें बाइब बाइब